यहां 10 मिनट में ये काम किया था, हाँ मैंने किया है, क्या मैंने आज ये यूनिट जो है जहां मुझे प्राब्लिम थी मैंने उसका सुलूशन डूड़ा है, हाँ मैंने सुलूशन डूड़ा है देखो students, सभी लोग पढ़ते हैं, आप भी पढ़ते हो, मैं भी पढ़ता हूँ, जितने भी आपके अगल बगल दोस्त है, जिश्यदार है, जो पढ़ते हैं, वो भी सभी लोग पढ़ने का तरीका जो है, वो अलग-अलग रहता है, ठीक है? लेकिन तीन mistakes जो है, वो सभी लोग करते हैं, जिनाब यहाँ पर तीन mistakes जो है, मैं आपको बताने वाला हूँ, कि वो तीन mistakes जो है, आप करते क्या हो, जिससे आप disappointment होते हो, ठीक है ना? तीन बाते क्या है, और उनका solution जो है, जिनाब यहाँ पर मैं आपको बात बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले, अगर आपने भाई की चनल को subscribe नहीं की है, तो जल्दी से कीज़े subscribe, हमारे इस चनल पर 10 की जो है, वो complete अब होने वाले हैं, बस आपका support चाहिए, इस पे हम एक वाक subscriber जो है, वो जल्दी achieve करेंगे, इंशल्ला सिर्फ आपका साथ चाहिए, ठीक है, चलो जी, अपना जो वीडियो है, स्टार्ट करते हैं, रहो सबसे पहली गलती क्या है आप लोगों को, सबसे पहली गलती जो है आप लोगों को, वो है past fear, ठीक है न, यानि कि past fear, पी mistakes जो है, ये है क्या, सबसे पहले past fear की अगर हम बात करेंगे, past fear मतलब क्या है, अगर कोई student, किसी student को P block का chapter है, ठीक है न, P block एक unit होता है 11th class में, वो पर इसमर्प टाफस्ट माना जाता है, ठीक है न, और student क्या कहता है, कि मैं ये पढ़ नहीं पाता, मैंने ये छोड़ दिय है, ठीक है न, इसलिए वो past से डर रहा है, क्योंकि जब वो coaching कर रहा होता है, जब वो किसी के past पढ़ने की कोशिश कर रहा होता है, तो तब वो आराम से ध्यान नहीं देता इन चीज़ों पर, तो इसलिए उनको जो past में जो बाते हैं, उनको जो है, उससे डर लगता है, ये इसलिए मान लो, यहां पर 30 days का एक time table बनाता है, मुझे 10 बजे उटना है, मुझे 12 बजे से फिर खाना खाना है, मुझे 3 बजे खेलने जाना है, और फिर जब दिन डलता है, तो शाम को जब अपने बैड़ पे जाता है, तो वो सोचता है कि यार मैंने कुछ आज किया ही नह जो एक whole world की mistake है खास तोर पर वो है phone distraction, ठीक है ना, phone addiction भी कह सकते हो, phone distraction भी कह सकते हो, ठीक है ना, यह बहुत बड़ा मसला है, for example, कोई student जो है YouTube से पढ़ता है, कोई student जो है online learning करता है, जो ही उसको कोई notification आती है, Facebook, WhatsApp, Twitter, किसी की भी notification आती है, तो वो उसमें गुज जाता है, निकल नहीं पाता, इसका मतलब यही है, कि हमने proper guidance नहीं ली है किसी ओर से, कि हम कैसे इन चीजों से भार आ जाए, यह तीन mistakes जो है, मैं आपको challenge के साथ बता दूँगा, यह जो तीन mistakes है, यह आप आज के बाद नहीं होगा, मैं आपको आज solution बताऊंगा, कैसे आप इनको solution डूँचन डूँचन है, हम कैसे इसे दूर हड़ आए, ठीक है, सबसे पहले मैंने बता दिया था कि past fear, ठीक है न past fear, पी आफ आफ याद रखने न past fear, past fear मैं आपको करना है, यह challenge है मेरे को, आप से कि आपको क्या करना है, एक dairy लानी है आपको, उस dairy में आपको क्या करना है उस dairy में लिखना है कि मुझे 15 तारीख तक यह complete करना है, ठीक है, मुझे 20 मिनट में यह complete करना था, मुझे 10 मिनट में यह complete करना है, मुझे 15 मिनट में यह काम complete करना है, तो यह आपको रोज करना है, यह आपको अपने dairy में जो है वो लिखना है, यह नहीं लिखना है कि मुझे क्या करना है मुझे खाना है इतने बजे खाना है 10 बजे में वहाँ जाओंगा खेलने जाओंगा वो आपको इसमें लिखना नहीं है इसमें खाली लिखना है कि आपको ने पढ़ना क्या है वो ही इसमें क्या करना है राइट डाउन इसमें करना है हाँ मैंने किया है क्या मैंने आज यह यूनिट जो है जहां मुझे problem थी मैंने उसका solution डूणा है हाँ मैंने solution डूणा है क्या मैंने 10 minute में वो chapter जो है उसका revision किया है या मैंने 10 मिनट में वह home work complete किया है अगर नहीं किया तो इसको cross करना है इसी तरी किशे दूसरे दिन भी आपको नया page बरना है उसमें लिखना है कि मुझे क्या क्या करना है दिन में वही आपको फिर cross tick cross करनी है उसको जो करना है जो आपने किया है उसको tick मानी है जो आपने नहीं किया उसको cross करना है जब आप 10-15 दिन तक आप ये challenge आप करोगी तो आपका जो पढ़ने का तरीका जो है वो change हो जाएगा ठीक है ये रहा solution number one past fear का जब आप सुबह सवेरे उठोगे तो सबसे पहले मैंने toughest अगर कोई भी unit आपको tough लग रहा है mathematics tough लग रहा है chemistry biology या कोई और subject आपको tough लग रहा है 9th 10th में तो आपको सबसे पहले वो ही chapter जो है वो open करना है वो ही पढ़ना है क्योंकि जब आप सो जाते हो सोने के बाद जब उठते हो तो आपका mind फ्रेश रहता है जो जुसको आप ज़्यादा difficult मान रहे हो ठीक है यह रहा mistake number one और उसका solution नहीं ने बता दिया ठीक है अब यहां पर दूसरी जो मैंने mistake बता दी थी आपको time table scheduled time table ठीक है time table हर कोई बनाता है जब exam की preparation कोई करता है चाहे JEE की, NEET की, IS की यह किसी और competitive exam की board JK Boss 10-12 किसी भी exam की preparation करता है तो उसमें क्या करता है वो बाई उसमें वो एक time table बनाता है वो time table बनाता है 30 days का ठीक है ना? 30 days का वो time table बनाता है लेकिन जब वो 30 days का time table बनाता है वो फिर fail होता है रात को वो जब सोता है तो उसके बाद उसको पता ही होता है कि मैंने आज कुछ किया ही नहीं फुजल में मैंने time table बना दिया आपको time table बनाना है लेकिन आपको सुबा सवे रात को बनाना है जब आप सो जाओगे सोने से पहले आपको एक time table create करना है कि मुझे बाई लोग कल mathematics में दो units जो है units जो है वो complete करने है ठीक है यह आपको यहाँ पर लिखना है time table में जब आप time table लिखोगे जब आप time table लिखोगे उसमें लिखना है कि mathematics मैंने आज दो chapter जो है complete करने है ठीक है और इसी तरीके से यह नहीं लिखना है मुझे बारा बज़े खाना कहना है दस बज़े सोना है उसके बाद मुझे जाना है दोस्तों के साथ खिलने 12 बज़े से 15 मिर्ट नहीं यार यह नहीं लिखते लिखना क्या है कि मुझे आज mathematics में दो unit complete करने है चाहे आपने सुबा किया, चाहे आपने दिन में दुपेरे में किया, लेकिन आपको दो यूनिटी जो है दिन में complete करने हैं, ठीक है, यह रहा time table का मसला, जो सारे लोगों को, मुझे भी था पहले-पहले, जो student है, मेरे brothers है, या मेरे जो छोटे-छोटे बाई है, उनको भी मैं हम तीन की बात करेंगे, पॉइंट नमर तीन की बात करेंगे, फोन एडिक्शन, कोई student जो है, यूटूब से पढ़ता है, कोई student आनलाइन वेबसाइट से पढ़ता है, कोई PDF से पढ़ता है, जो ही पढ़ने बैठता है, तो net on रहता है, आपको मालूम है, तो उसके लिए ए है, अगर आप यूज कर रहे हो, तो उनको फालो कीजिए, जो आपको help के रहे एक्जामे, अगर आप जही की तयारी कर रहे हो, need की तयारी कर रहे हो, किसी और complete exam की तयारी कर रहे हो, या DK Boss, CBSE 10-12 में हो, तो आपको उनही को फालो करना है, जो आपको फाइदा दी, ठीक है, YouTube को आपको करना क्या है? YouTube से आप shots देखते हूँ, कोई student जो कहता था, मैं message कि मैं जझाधा shots देखता हूँ, तो मुझे इससे बहार निकला, मैं क्या करूँ? सबसे पहले आपको क्या करना है, एक account जो है, एक account आपको create करना है, new account, ठीक है? उस new account में आपको करना क्या है? करना पड़े जिस्से फायदा मिले यह नहीं कि आप फुझूल में किसी का विलॉग्स देख रहे हो किसी एक्सपीरियंस देख रहे हो यह वह इससे कुछ फायदा नहीं मिलता आपको करना क्या उन्हीं को फालू करना है जो आपको मदद करें पढ़ाई में आपको सिर्फ एक ही काम है वो है पढ़ना पढ़ने के अलब आपके गास कुछ काम ही नहीं होता है ठीक है क्योंकि माबाप ने भी आपको इसलिए पैंसे दे रहे हैं ताकि आप पढ़ो लिखो आराम से अपना जो केरियर है वो सेटल करो इसलिए वो आपको पैंसे दे रहे हैं आप क्या कर रहे हो किसी के व्लॉक्स देख रहे हो किसी के डांस देख रहे हो किसी के सिंग देख रहे हो उससे आपका टाइम भी वेस्टे रहता है माबाप के पैंसे भी खाता हूँ आपको करना क्या है मैंने आ आपको एक guarantee देता हूँ कि जब आप 15 days complete करोगी तो आप मुझे Instagram में message करना कि बाई मुझे change नहीं आगी आप गलत कह रहे हो तो उसके बाद मैं दूसरा वीडियो लाऊंगा अगर उसमें आपको change नहीं मिली तो मेरा नाम बदल देना ठीक है तो यहां पर 15 days का मैंने challenge रखा य लेकिन उससे पहले वीडियो end करने से पहले आपसे एक request है कि आपने नीचे एक comment करनी है कि आपने इससे कुछ सीखा है या नहीं अगर आपने 1% भी सीखा तो आप मुझे नीचे एक comment कर सकते हो कुछ भी लिख सकते हो नीचे comment कर सकते हो अगर improvement चाहिए मुझे किसी वीडिय ये कुशिश कर रहा है लेकिन पढ़ता नहीं अच्छे से ठीक है ना उसको ये जुरूर जो है वो सेंड करना ठीक है चलो जी दीजे इजादबाय को इतना ही वीडियो था अल्लाहाफिज